गांव के निकट एक घने जंगल में एक छोटी सी चिड़िया रहती थी। उसका नाम था टुनी। वह बहुत ही खुशनुमा और उत्साही थी। उसके निकट ही एक बड़ा पेड़ था, जिसकी छाया उसे हर समय सुरक्षित महसूस कराती थी। टुनी के पास कई चिड़िया मित्र भी थे, जिनके साथ वह खेलती और मस्ती करती थी। एक दिन बादलों ने अपनी चादर फैला दी और हवा में बरसात की खुशबू घूमने लगी। छोटी छोटी बूंदें नीचे गिरने लगी और धरती को तरोताजा करने लगी। टुनी को यह नया नज़ारा बहुत पसंद आया। उसने देखा कि पौधों पर बूंदों ने एक नई जिंदगी की चाहत की है। धीरे धीरे बारिश बढ़ने लगी। छाती और बजौर पेड़ों के नीचे टुनी ने छतरी बिछाई और अपने मित्रों को बुलाया। सभी चिड़िए अपने अपने घर सुरक्षित स्थानों से बारिश की बजाय आनंद लेने के लिए टुनी के पास आई। छतरी के नीचे सभी चिड़िए मिलकर खेलने लगी। बारिश के पानी में नहाकर टुनी और उसके मित्रों ने अपने जीवन का मजा उठाना शुरू किया। वे एक दूसरे के साथ झूले, उड़ने और खेलने लगे। बारिश की बूंदों ने पेड़ों को और भी हरा भरा बना दिया था। पृथ्वी ने एक नई जीवन की सृष्टि की थी। टुनी और उसके मित्रों ने बारिश की बूंदों के साथ खेलने का मजा लिया और उसका स्वागत किया। बारिश के बाद आसमान में इतनी सुंदर इंद्रधनुष बन गया था कि सभी चिड़ियों ने उसे देखकर अपने चहचहाने में लगे रहे। टुनी ने उस इंद्रधनुष को देखकर खूबसूरती की परीक्षा ली और उसे अपने सभी मित्रों के साथ साझा किया। बारिश के बाद जब बादल उसकी चादर उठाई तो सभी चिड़िए अपने घरों की ओर लौट गईं। टुनी भी अपने अपने पेड़ के ऊपर की ओर उड़ चली। उसने बारिश के साथ स्वागत किया और अपनी नई मित्रों के साथ खेलकर अपने जीवन का मजा लिया। इस छोटी सी कहानी से हमें यह सीखने को मिलता है कि हमें जीवन में हर स्थिति को स्वीकार करना चाहिए और हमें हमेशा खुश रहना चाहिए। बारिश का मौसम भी हमें नई जिंदगी की संभावनाओं का दर्शन कराता है और हमें समय का सार्थक उपयोग करने की प्रेरणा देता है।